कल ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट की एक बहुत अहम जजमेंट आई है, जहां पर दिल्ली हाई कोर्ट ने सारे के सारे सबूत देखे, हवाला ऑपरेटर्स की स्टेटमेंट्स देखी, खुद आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स की स्टेटमेंट्स देखी। उन्होंने काफ़ी सारे सबूत देखने के बाद दो बातें स्पष्ट करी। पहली कि माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी की व्यक्तिगत भूमिका रही है और बहुत अहम भूमिका रही है शराब घोटाले में। दूसरा, उन्होंने कहा कि सारे सबूत देखने के बाद माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी की गिरफ्तारी लीगल है। आज राजकुमार आनंद जी, जो विधायक और मंत्री हैं आम आदमी पार्टी के ही, जो केजरीवाल जी के सहयोगी 2010 से रहे हैं, उनकी आत्मा जाग गई है और उन्होंने भ्रष्टाचारियों का साथ छोड़ने का प्रयास करा है। केवल एक व्यक्ति है जिसका ज़मीर अभी तक नहीं जागा और वो है माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी। राजकुमार आनंद जी ने कहा कि ये वो पार्टी है जो पे बैक टू सोसाइटी, जो भीमराव अंबेडकर जी का आवाहन करती थी और पे बैक टू सोसाइटी की तर्ज पे चुनी गई थी। बहुत विनम्रता से कहूंगी कि आज आम आदमी पार्टी पे बैक टू सोसाइटी नहीं, किक बैक टू सेल्फ की पार्टी बन गई है। और कल के इस ऑर्डर के बाद यदि राजकुमार आनंद जी की आत्मा उनको कचोट सकती है और उन्होंने भ्रष्टाचारियों का साथ छोड़ने का फैसला कर लिया है, तो मैं जानना चाहती हूं कि माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी का ज़मीर कब जाएगा? वो क्यों दिल्ली की जनता का अहित कर रहे हैं? क्यों उस सत्ता के मोह में इतने मदमस्त हैं कि वो सीएम की कुर्सी को एकदम जकड़ कर बैठे हैं?
मैम, अ, आ, संजय सिंह का कहना है कि अगर Arvind Kejriwal ने रिजाइन कर दिया तो आम आदमी पार्टी खत्म हो जाएगी, उसको जेल में डाल दिया जाएगा।
मैं पूछना चाहती हूं, क्या आम आदमी पार्टी के पास कोई काडर, कोई टैलेंट, कोई कार्यकर्ता नहीं है क्या जो संजय सिंह जी ये बात कर रहे हैं? इनकी पूरी की पूरी धुरी क्या केवल माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी हैं, जिन्हें अभी ये बोला गया है दिल्ली हाई कोर्ट ने भी कि वो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं? केवल यही एक नेता है क्या इनके पास? कल ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट की एक बहुत अहम जजमेंट आई है, जहां पर दिल्ली हाई कोर्ट ने सारे के सारे सबूत देखे, हवाला ऑपरेटर्स की स्टेटमेंट्स देखी, खुद आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स की स्टेटमेंट्स देखी। उन्होंने काफ़ी सारे सबूत देखने के बाद दो बातें स्पष्ट करी। पहली कि माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी की व्यक्तिगत भूमिका रही है और बहुत अहम भूमिका रही है शराब घोटाले में। दूसरा, उन्होंने कहा कि सारे सबूत देखने के बाद माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी की गिरफ्तारी लीगल है। आज राजकुमार आनंद जी जो विधायक और मंत्री हैं आम आदमी पार्टी के ही, जो केजरीवाल जी के सहयोगी 2010 से रहे हैं, उनकी आत्मा जाग गई है और उन्होंने भ्रष्टाचारियों का साथ छोड़ने का प्रयास करा है। केवल एक व्यक्ति है जिसका ज़मीर अभी तक नहीं जागा और वो है माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी। राजकुमार आनंद जी ने कहा कि ये वो पार्टी है जो पे बैक टू सोसाइटी, जो भीमराव अंबेडकर जी का आवाहन करती थी और पे बैक टू सोसाइटी की तर्ज पे चुनी गई थी। बहुत विनम्रता से कहूंगी कि आज आम आदमी पार्टी पे बैक टू सोसाइटी नहीं, किक बैक टू सेल्फ की पार्टी बन गई है। और कल के इस ऑर्डर के बाद यदि राजकुमार आनंद जी की आत्मा उनको कचोट सकती है और उन्होंने भ्रष्टाचारियों का साथ छोड़ने का फैसला कर लिया है, तो मैं जानना चाहती हूं कि माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी का ज़मीर कब जाएगा? वो क्यों दिल्ली की जनता का अहित कर रहे हैं? क्यों उस सत्ता के मोह में इतने मदमस्त हैं कि वो सीएम की कुर्सी को एकदम जकड़ कर बैठे हैं?
मैम, अ, आ, संजय सिंह का कहना है कि अगर Arvind Kejriwal ने रिजाइन कर दिया तो आम आदमी पार्टी खत्म हो जाएगी, उसको जेल में डाल दिया जाएगा।
मैं पूछना चाहती हूं, क्या आम आदमी पार्टी के पास कोई काडर, कोई टैलेंट, कोई कार्यकर्ता नहीं है क्या जो संजय सिंह जी ये बात कर रहे हैं? इनकी पूरी की पूरी धुरी क्या केवल माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी हैं, जिन्हें अभी ये बोला गया है दिल्ली हाई कोर्ट ने भी कि वो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं? केवल यही एक नेता है क्या इनके पास?